एलो फ्रेंड कैसो आप लोग उम्मीद करते हूं आप लोग अच्छ होगे स्वागे दे दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल के रिख्वलेंट प्रिडिक्शन में है आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं UAE वर्सेज अफगानिस्तान के बीच में तीसरा और आखरी यहां पर मैच डिसाइडर मुकाबला खेला जाएगा ठीक है तो कौन सी टीम बाजी मार सकती है कौन सी टीम अपने नाम स्रीज कर सकती है वीडियो में बाकी की बाते फुल डिसकस किया जाएगा सो विदाउट वेस्टिंगे टाइम वीडियो को के चैनल पर नहीं हो दोस्तों तो आप लोग आ सकती है और क्रिक 2580 यह भी लिख कर सच करके आ सकते हो बाकी देखो चार नवंबर का पिंड मैसेज होगा थोड़ा सा आप लोग यहां पर यह जरूर चेक कर लिया करो बिकास बहुत सारे लोगों ने मेरे नाम से चैनल वगर से यह बताने का कोई सेंस है नहीं बहुत सारे लोग इसी के बेस पर अपनी टीम करते हैं लेकिन आप लोग यह देख लेना ठीक है रिकॉर्ड की हम लोग बात करेंगी प्लेंग 11 आप लोग देख लेना क्या कुछ हो सकती है पिच रिपोर्ट बैटिंग फ्रैंडली दिख के टोटल गी रहे थें चेज कर लिया था अफगानिस्तान की टीम ने लेकिन दूसरा मुकाबले यूए की टीम ने चेज कर लिया था 137 मातर आफगानिस्तान की टीम बना पाई थी तो देखो अगर 150 के अंदर स्कोर बनता है तो मुझको लगता यह चेज हो सकता है कूए अ आप लोग इससे अंदाजा लगा सकते चेजिंग करने वाली टिम को बहुत ज़्यादा अड्वांटेज मिलने वाला है अब उधाभी का यह ग्राउंड रहने वाला है वीडियो पर बैकाते हैं हम लोग यहां से यहां पर देखेगा हाईस्ट इसको बना था 227 विकेट के मुहम्मद वसीम यह खिलाड़ी बहुत इंपोर्टेंट है आप इनका मुकाबला देख सकतो अगर एक यहां पर तीन गेंद में दो रॉन वाला छोड़ दिया जातो उसके बाद इन्होंने टोटली बहुत अच्छा परफरमिस किया है इनके साथ देखो रोहान मुस्तफा यह भी इस टीम के परमुख, बैट्समैन आप लुग मान के चल सकते हों बाॉलिंग भी करते हैं विकेटलेस अभी गया है डेखोगे पिछले दो मुकाबले से विकेटलेस गया है अर्विंद इस टीम के विकेटकीपर खिलाड़ी है पिछले मुकाबले में पहले भी देखो के ठीक ठाक दो पारिया उन्होंने खेले हुई है बाकी स्टार्टिंग मिलता है बड़े में कनवर्ट नहीं कर पाते हैं रिजवान का फॉर्म बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है अगर एक 48 रोनों वाली पारी छोड़ दी जाए तो बाॉलिंग भी नहीं करते हैं उसे पहले बाॉलिंग कर रहते हैं नीचे आते हैं जवार फरीद की बात करते हैं रिसेंट फॉर्म इनका भी कुई खासा नहीं है हाँ बाॉलिंग से इन्होंने लेकिन दो विगड निकाला था तो य नहीं दिख रहे हैं आयान अफजल खान ये खिलाली पिछले मुकाबले में देखो गया बैटिंग नहीं आई थी बाॉलिंग भी इनको नहीं मिला तो देख सकते उससे पहले इन्होंने परफॉमेंस ठीक ठाक किया हुआ है 21 गेनों में 91 रोनोंगी विपारी इन्होंने खे नहीं एकिद फिछले में इनको मिला था दो निकाले उनकाले दो की फ्राजा को एक विक्ट मिलाता अफगानिस्तान टीम के तरफ से देखो इंपॉर्टेंट खिलाडी की बात की जाना तो यहां ते हजरतुल्या जाताई रह्मनुल्ला गुर्बाज यह दोनों बहुत इंपॉर्टेंट खिलाडी ठीक है अगर ओडियाई किरकेट होता तो आप लोग इबराहिम जादरान का भी नाम मान के चल सकते तो फिलाल के लिए फिलाल भी मान के चली सकते हो क्योंकि सामने वाली टेम उतनी मजभूत Не牠ीक कर दी गई है तो ऐसा इसमें एक इन्होंने सॉनसर टोनों की भी पारी खेली है विकेट कीपर खेलाडी है नजीबुला जादरान वन आफ दी बेस्ट मेडल ओडर बैट्समें आप इनको मान के चल सकते हो करीम जना जो यह टीम है यूए इनके खिलाफ इनका परफ़रमेंस बहुत अच्छा आता है तो यह भी खेलाड़ी एक इंपॉर्टेंट के स्रेणी में मान के चल सकते हो बाकि ओम जाई का देख सकते हो रिसेंट का फॉर्म विकेट से अच्छा है मतला विकेट निकाल रहे हैं बॉलिंग से अच्छा फॉर्म है राशीद खान का देखिए गा पिछले मुकाबले में दो ही विकेट निकाल पाएं यहां से उसके बाद फजल हक फारुकी को देखेगा चार विकेट मिला है उसके इनका भी लेकिन हाँ फजल हक फारुकी के यह जब लीग हो रहा था ना यूए टी ट्वेंटी तो उसमें इन्होंने परभावित किया हुआ है बाकि फरीद अहम मलिक की बात करते हैं तो इनका ठीक ठाक फॉर्म है पिछला दो मुकाबला छोड़ दिया जा तो अच्छा काता फॉर्म है बात करते हैं जब यह दोने टेम आपस में खेलती तब कौन से खिलाडी टॉप परफॉर्मर्स होते हैं तो मुहम्मद वसीम का बासाट कावरेज मा कि जहूर खान तीन में तिन जवाद उल्ला एक में एक राकिफ रजा एक में एक अफगानिस्तान तीम के तरफ से नजीब उल्ला जादरान चालिस के आवरेज हैं इंपोर्टन खिला लिए देखना पड़ेगा अगर मीडल ओर तक बाच जाती है तो इंपोर्टन हो सकते है करीम जन्नाथ 6 में 107 36 कावरेज है यह जादाई 3 में 6 6 33 कावरेज है बॉलिंग से राशिद खान साथ पारी में 13 विकट यह तो सी विसी के भी पर मुख दावेदार रहने वाले हैं बागी एफ अहमद मलिक 5 मुकाबले 6 विकट करीम जन्नाथ 6 में 4 ओमजाई 2 में 1 वेन्य से रोहन मुस्तफा 13 में 15 विकट जुनियस चिदी की 8 में 8 विकट राज जेड खान जहूर खान मतलब 10 में 8 विकट जवार फरीद 2 में 3 विकट जवादुल्ला एक में 1 विकट अफगानिस्तान टीम के तब से बात करते हैं तो देखिएगा बैटिंग से करीम जन्नत का 42 का यह जजै यह जवादाएं लेके लेकिन उतना बहुत इंप्रेसिव रिकॉर्ड तो नहीं दिख रहा है गुलबदीन नाइब कभी 30 का आवरेजे मुकाबले एक सो पंधरा रन है बाकि गुरुबाज का आठ मुकाबले 1620 का बेगरेज है बालिंग राशित खान का वेनू प बागी की बात द्रीम अलन पे चलके आम लोग डिसकस करते हैं देखो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकिट कीपर आप्टेशन तो सबसे से अपने आप लगों को गुरबाजी देखने को मिल रहे हैं जयजाई का भी ऑप्सन है लेकिन नीचे खेलेंगे तो गुरबाज जादरान टॉप थिरी अफगानिस्तान टीम को ही मैंने फेवर किया हुआ है फिर भी मुझको देखो 70% चांसे लगता है कि नहीं की टीम यह थे गी तो साथ खिलाडी मैंने इनके टीम के अपने टीम में ट्राइ किया है और राउंडर सेक्शन से करीम जननत रोहान मुश्तफ करते हैं इनको मैंने टीम में ट्राइ किया है और देथ में बॉलिंग वो कर सकते हैं तो फिलाल बात करते हैं कैप्टन वास कैप्टन मेरे गुरबाज रहने वाले हैं वीसी के तौर पर मैं राशीद खान के साथ जा रहा हूं option की बात की जाए तो वसीब मुहम्मद का option है आप इनको बिल्कुल बना के चल सकते हो ठीक है लेकिन यह बॉलिंग से ज़्यादा शूरिटी नहीं है तो इस वाजा से मैंने विकेट कीपर जो की गुरबाज करने वाले उनको बना रहा हूं बेश्ट में लग रहे हैं राशीद खान विकेट टेकर नेचर के बॉलर है वह भी बेश्ट में रहने वाले हैं तो देख सकते हो फिलाल कुछ इस परकार के टीम में च्वाइस एवन के अप्लिकेशन है आप चाहो तो यहाँ पर आ सकते हो यहाँ पर देख लेना गांडेट परसेंट ट्रस्टेड अप्लिकेशन है डिपोजिट ओफर वगारा भी चल रहा है आप लोग देख सकते हो फश्ट डिपोजिट करोगे एक रुपे से लेकर दस आ सब्सक्राइब करना तब तक के लिए गुडबाई टेक क्या